हमेशा ये थोड़ा ही ना ज़रूरी होता है कि बड़े होके ही छोटों को सिखाते हैं। ऐसा भी तो होता है कि बहुत सी बार छोटों से हमें बहुत कुछ सीखने के लिए मिल जाता है। आज की रेसिपी मेरी नहीं है, मेरी बहन की है। तो ये है मेरी छोटी बहन, इसका नाम है गुड़िया। तो तीन बच्चे हैं बल्कि इसके, और शादी के बाद पाँच छः साल के बाद करीब ये पहली बार ही आई है अपनी बहनों के यहाँ पे घूमने। थोड़ा सा <laughs> बस ऐसा ही समझ सकते हो आप। तो मतलब अभी आई है दस पंद्रह दिन के लिए और आते के साथ ही इसने अपना काम थाम लिया है। मतलब हम बहनों में पहले से ही रहा है ऐसा कि घर के जितने भी काम होते थे ना तो हम मिल बट के ही कर लेते थे। और ये खाने की ना एक्सपर्ट है, यकीन मानिए। मतलब ये मेरी छोटी बहन और मेरी बड़ी बहन ये बना रही थी यहाँ पर छोले की एक स्पेशल सब्ज़ी। तो मैंने सोचा चलिए इसकी ना रेसिपी मैं शूट कर लेती हूँ और इससे सीख लेती हूँ, आने वाले टाइम में ना मेरे काम भी आ जाएगी। तो मैं इससे पूछ रही हूँ ये जिस जिस तरीके से काम को कर रही है, मतलब जिस तरीके से रेसिपी बना रही है, वास्तव में इसके हाथ में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्ट है। एक चीज़ और भी है यहाँ पे, मसाले तो मैं आपको साथ के साथ दिखाती जा रही हूँ, बाकी रेसिपी ना आपके साथ मैं बाद में शेयर करूँगी, ठीक है ना। कुछ मैं सीख रही हूँ यहाँ पे और कुछ मैं सिखा रही हूँ। एक्चुअली मतलब इसकी कुछ मजबूरी है और मेरा मन हो रहा है कि मैं इसको चैनल बना के दे दूँ। तो जैसे कि आप सभी लोग पूछते रहते हैं ना मुझसे, दीदी चैनल कैसे बनाते हैं, एडिटिंग कैसे करते हैं, कैमरे वगैरह कैसे सेट करते हैं, तो ये मेरे पास है जैसे, तो मैं ये सोच रही हूँ कि इसको अच्छे से बता देती हूँ, क्योंकि किसी मैसेज के थ्रू बताने में और लाइव बताने में ना बहुत अंतर हो जाता है, तो इसको ना अच्छे से समझ भी आ जाएगा। तो कुछ मैं इससे सीख रही हूँ और कुछ मैं इसको सिखा भी रही हूँ। मतलब यहाँ पे मैं इसको इस तरीके से बता रही हूँ, मतलब जितना मुझे सीखना है मुझे रेसिपी बता रही है और जो मुझे इसको सिखाना है वो मैं इसको बता रही हूँ। तो मैं इसको ना ये बता रही हूँ कि कैमरे का जो फोकस है हमें कहाँ से रखना होता है, कैमरे की दूरी अपनी रेसिपी से कितनी दूरी पे रखनी होती है, किस तरीके से वीडियो को शूट करना होता है, कैमरे को किस तरीके से रखना होता है, मतलब वही सब कुछ चीज़ें जितना थोड़ा बहुत मुझसे आता है ना तो मैं इसको वो बता रही हूँ। तो ये काफ़ी मन लगा के सीख भी रही है और मैं भी काफ़ी मन <laughs> लगा के सीख रही हूँ। ये यहाँ पर आलू छोले बना रही है और चाय की पत्ती वाले बना रही है, लेकिन इसके बनाने का ना तरीका बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट है, वास्तव में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो थोड़ी सी जो है ना वीडियो मैंने ये शूट कर ली थी, मैंने सोचा चलिए आपके भी ना काम आ जाएगी, ठीक है ना। अच्छी रेसिपी है छोले की, वैसे तो मैं आपको कई रेसिपी दे चुकी हूँ। अब देखिए चलो स्टार्ट करती हूँ रेसिपी। जैसे कि यहाँ पर कढ़ाई में डाला गया है तेल, तो कम ही तेल डाला है इसने भी, ये भी कम ही खाते हैं जैसे हम कम खाते हैं, आपको वैसे लग रहा होगा। उसके बाद इसने ना थोड़े थोड़े से खड़े मसाले डाले हैं, घर में बच्चे हैं ना तो फिर बच्चों को गरम मसाले का फ्लेवर ज़्यादा लगता है, तो थोड़े थोड़े से जितने भी मसालादानी में मसाले थे ना थोड़े से वो डाल दिए थे, और पहले इसने सूखी मिर्च भी डाल दी थी और इनको अच्छे से चटका लिया था। जब ये गरम मसाले और मिर्च अच्छे से चटा गई थी, इनका कलर चेंज हो गया था, एक चम्मच के जितना इसने यहाँ पर ये जीरा डाल दिया था, जीरे को भी अच्छे से चटका लिया था। वाकई इसका तरीका देख के मुझे भी शौक लग रहा था, खाना मैं भी बनाती हूँ लेकिन इसका अमेजिंग ही तरीका है। उसके बाद जब हमारा जो जीरा वगैरह भुन गया था ना, इसने टमाटर डाल के थोड़ा सा चलाया था। उसके बाद जो मेरे पास आम का अचार था उसकी कुछ फाँके लेके मैश करके वो यहाँ पे डाल दी थी और जो मसाला दाने में कुछ मसाले थे ना, वो इसने यहाँ पे डाल दिए थे। बल्कि मेरे पास तो इतने मसाले भी नहीं थे, ये पता नहीं मुझसे क्या क्या पूछ रही थी, कभी अमचूर बोल रही थी, कभी कुछ बोल रही थी तो मेरे पास जितने मसाले थे मैंने बोला तो उसी में से ही बना ले। और सारे मसाले डालने के बाद इसमें इसने थोड़ा सा चाय की पत्ती वाला पानी डाल दिया है तो करीब एक चम्मच के जितनी चाय की पत्ती इसने ढाई सौ, तीन सौ ग्राम पानी में उबाल ली थी अच्छे से, जैसे नॉर्मल हम चाय पकाते हैं। सभी चीज़ें डालने के बाद अभी मुझे बता रही है कि इसको इतनी देर तक पकाना है और इतनी आँच पे पकाना है और तभी इसका टेस्ट अच्छा आता है। तो मैं वही इससे समझ भी रही हूँ। तो मुझे सब्र नहीं आया, मैंने बोला कि मैं उठा के ही देखती हूँ, अब इसी इस तरीके से डालेगी। तो मैं इससे यही पूछ रही थी कैसे कैसे इसको करना है। चल मैं ना एक बार तेरी इस ग्रेवी का ना टेक्सचर भी <laughs> टेस्ट टेस्ट नहीं कर लेती हूँ मतलब चेक कर लेती हूँ। आने वाले टाइम में यही तो मेन चीज़ होती है आपको बताने के लिए। तो काफ़ी अच्छी ना खुशबू भी आ रही थी और मुझे खुशी खुशी भी हो रही थी कि मतलब मुझे कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिल रहा है। दूसरा मुझे किसी और के हाथ का खाना भी मिल जाएगा रोज़ रोज़ मैं अपने हाथ का खाना खाती हूँ। इन टमाटरों को करीब इसने पाँच मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पे पकाया है। जब इनमें से तेल सा सेपरेट होने लगा ना, इसने यहाँ पर ये कसूरी मेथी डाली है और एक और क्या चीज़ डाली है वो मैंने ध्यान भी नहीं किया है, शायद नमक डाला है। हाँ नमक डाला है टेस्ट के हिसाब से और कसूरी मेथी डाली है। अभी मुझसे ये पूछ रही थी कि मतलब ये मुझे लाल मिर्च डालनी है तो दीदी मैं कौन सी डालूँ, मसाला दाने वाली डालूँ या अलग से डालूँ? तो मेरे पास जो दो तरीके की मिर्चा मतलब एक देगी मिर्च एक नॉर्मल मिर्च होती है, पर दोनों ही कम तीखी है तो मैं बोल रही थी कोई सी भी डाल सकती है। अभी बहुत देर में आई है ना तो इसको सामान का भी ना पता नहीं लग रहा है। तो इसने क्या किया, जैसे छोले उबाल लिए थे, इसमें से आलू निकाल के छील लिए थे तो पहले छोले का पानी अलग कर लिया है। हम क्या करते हैं, मैं क्या करती हूँ, उठा के पानी के साथ ही छोले डाल देती हूँ, बट पहले इसने पानी अलग कर लिया है और ग्रेवी को बहुत अच्छे से तैयार किया है। इतना टाइम सब्ज़ी बनाने में नहीं लगता है जितना टाइम इसकी ग्रेवी बनने में लगता है। तो जैसे ही सारी ग्रेवी से अच्छे से तेल सेपरेट दिखाई देने लगा, इसका कलर भी चेंज हो गया। यहाँ पे इसने मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है, आपने देखा ना, मतलब आसपास आपको दिखाई दे रहे हैं, घर में छोटे छोटे बच्चे हैं तो वो भी खाएँगे। मिर्च डाल दी तो फिर उनका मुँह जलेगा, फिर फ़ायदा कुछ नहीं होगा बनाने का। और आपने देखा ना तरी में मतलब ग्रेवी में कितना अच्छा कलर आ रहा है। तो जो मसाले भूनने की टाइमिंग होती है ना, वो एक अमेजिंग ही होती है, मतलब इसकी टाइमिंग बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट है। अच्छी से सब्जी में कलर आ रहा है बिना कुछ डाले, मतलब लाल मिर्च नहीं डाला, लाल मिर्च का पाउडर नहीं डाला, बहुत ही हल्का सा डाला हुआ है, ठीक है ना। तो जब ये अच्छे से आलू वगैरह डाल के और ये तैयार हो गया ना, तो इसने आलू डाल के इसको करीब पाँच एक मिनट के लिए पका लिया था, ठीक है। और जो छोले का पानी था ना, वो शायद इसने डाल दिया है, मैंने इतना ध्यान नहीं किया, डाल दिया है या बच रहा है, ठीक है। चाय की पत्ती का पानी अभी इसने डाला नहीं, वो बचा हुआ है। इसने क्या किया, जैसे छोले थे ना, उसमें से एक चमचा के जितने छोले ले लिए हैं और पहले उनको ना मैश कर लिया है अच्छे से, गाढ़ापन लाने के लिए सब्ज़ी में वो यहाँ पे डाल दिया है। साथ में छोले डाल दिए और ये चाय पत्ती का पानी भी डाल दिया है। कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से रख सकते हो। इसको इसी तरीके की पसंद है, इसको नहीं हमें भी अच्छी लगती है। ये सब्ज़ी को ना पूरी की साथ बना रही है। तो बस इसने सब्ज़ी को चढ़ा दिया है और बोल दिया कि इसको कम से कम दस मिनट के लिए पक जाने देते हैं, उसके बाद भी इसमें कुछ मसाले डाले जाएँगे। अब मुझे नहीं पता है क्या क्या मसाले डाले, किस किस तरीके से डाल रही है। मुझे मतलब केवल टेस्ट से है और सब्ज़ी में पौष्टिकता भी बनी रहे और बच्चे भी मन लगा के खा ले। तो इसने बोला था आठ दस मिनट के लिए सब्ज़ी को पका लेना है। तो सब्ज़ी को पकते पकते लगभग में नौ मिनट हो चुके हैं, देखिए।
तो अभी भी सब्ज़ी पक के वैसे तो तैयार नहीं हुई है, अभी भी पाँच सात मिनट लग जाएगी सब्ज़ी को पकने के लिए। तो सब्ज़ी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी थी और इसने अपना काम भी निपटा लिया है। मतलब मैं काम करने के लिए नीचे चली गई थी अपनी वीडियो वगैरह एडिट करने के लिए। इसने ऊपर की सारी साफ़ सफ़ाई कर दी थी और खाने की मतलब तैयारी चालू कर दी थी, गैस भी ऑफ़ कर दी थी। लास्ट टाइम में ये बोल तो रही थी यहाँ पर तो थोड़ा सा क्या है ना आमचूर डालने के लिए, बट वो मेरे पास नहीं था तो इसने क्या किया है, थोड़ा सा यहाँ पर चाट मसाला डाला है और एक हरी मिर्च को काट के एंड टाइम में डाल दिया है। सब्ज़ी का आप सबसे पहले कलर देखिए और चलिए, अब इसको जब मैं इस भगोने में करूँगी ना, आप इसका टेक्सचर देखिए, मस्त टेक्सचर आ रहा है, मस्त कलर आ रहा है। तो चलिए, ये भी मैंने इसको बोला था कि इस तरीके से रेसिपी को सर्व करते हैं तो मैं इसको थोड़ा सा बता रही थी। तो यहाँ पर इसने इस रेसिपी को सर्व भी कर दिया है। वास्तव में ना खाने में छोले बहुत ज़्यादा टेस्टी लगे हैं और बच्चों ने भी खूब मन लगा के खाए हैं। और इनको बनाया है इसने मसाले पूरी के साथ, एकदम सॉफ्ट रुई के जैसी पूरी। पता नहीं किस तरीके से बनाते हैं वो तो मुझे भी नहीं पता है, बट इसने ना ये मसाला पूरी बनाई थी। तो मैं तो काम करने के लिए नीचे चली गई थी और जब तक इसने ऊपर ये सारा काम कर लिया था। अब छोले तो बनाने मैंने सीख लिए थे, लेकिन मुझे पता नहीं लगा इसने पूरी का आटा किस तरीके से लगाया था, तो वो मैं बाद में सीख लूँगी। एक एक पूरी एकदम भटूरे के जैसी फूल रही है और बिल्कुल मुलायम पूरी बनी हुई है। तो चलिए, आज केवल आपके साथ इतनी ही रेसिपी या इतनी ही बातें मैं शेयर करना चाह रही थी। अब वो खाने का टाइम हो चुका है, बच्चे भी थोड़ा सा भूख भूख कर रहे हैं, तो इसने फटाफट से पहले कान्हा जी की पूरी सेक दी और भोग के लिए दे दी है, तो बच्चे बैठ के खाना खाएँगे पहले।